कैसे छोड़ा बाहुबली को पीछे? क्या आमिर की दंगल को भी हरा दिया टी के एफ ने? So hello guys, welcome back to your favourite YouTube channel Bollygrad Studioz और मैं हूं आपकी दोस्त एंड आपकी होस्ट स्वाति तिवारी। तो दोस्तों, शुक्रवार को अक्षय कुमार अभिनीत फिल्म बच्चन पांडे की रिलीज के बावजूद the Kashmir files ने बॉक्स ऑफिस पर अपना शानदार प्रदर्शन जारी रखा है। विवेक रंजन अग्निहोत्री के निर्देशन में बनी इस फिल्म ने आठवें दिन यानी दूसरे शुक्रवार अब तक का हाईएस्ट collection किया है। कश्मीरी पंडितों के नरसंहार पर आधारित इस फिल्म ने सौ करोड़ के क्लब में प्रवेश के साथ ही एक सौ बीस दशमलव पैंतीस करोड़ रुपए की कमाई कर ली है। आमतौर पर ज्यादातर फिल्में अपने पहले सप्ताह के अंत में चरम पर होती हैं, लेकिन the Kashmir files ने आठवें दिन सबसे ज्यादा कमाई की है। ट्रेड एनालिस्ट की माने तो अभी the Kashmir files की पीक आना बाकी है, यानी दस दिनों में फिल्म एक सौ साठ करोड़ से ज्यादा अधिक का collection कर सकती है। The Kashmir files Hindi cinema के आधुनिक युग की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्मों में से एक है और इसलिए भी क्योंकि इसे पंद्रह करोड़ रुपए के कम बजट पर बनाया गया है। अभी तक आमिर खान की दंगल और प्रभास अभिनीत बाहुबली दी कंक्लूजन ने अपने आठवें दिन शानदार कारोबार किया था। हालांकि अब the Kashmir files ने आठवें दिन बाईस करोड़ रुपए की कमाई कर बाहुबली टू और दंगल का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। प्रभास की फिल्म ने आठवें दिन उन्नीस दशमलव पिछहत्तर करोड़ रुपए और आमिर खान की फिल्म ने अठारह दशमलव उनसठ करोड़ रुपए की कमाई की थी। वाओ! तो दोस्तों, आपका kashmir files पर क्या कहना है हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। क्या आपने अभी तक kashmir files देखी या नहीं? अगर नहीं देखी तो प्लीज़ जल्द से जल्द जाके इस मूवी को ज़रूर देखिए। तब तक के लिए हम आपसे इजाज़त लेते हैं। हम फिर मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ। आप सभी तब तक खुश रहें और सेफ रहें।